गर्माया दो छात्राओं का विवार दो पक्षों में जम कर चले पत्थर एक पक्ष के घर में घुस कर तोड़ फो पुलिस को किसी साजिस का श्याख जमसेतपुर के उलीडी थानचेत्र के खनका में दो इसकुली छात्राओं के बीच हुई मारपीट के बाद मामला काफी गर्मा गया मामले को लेकर दो पक्षा अपस में भिड़ गए जिसके बाद दोनों पक्षों ने एक दूसरे पर जम कर पत्थराओ किया जबकि एक पक्ष के घर में गुस कर तोड़ फोर भी की गई वहीं एक बाइक को पूरी तरह से तोड़ दिया गया इस घटना में तीन लोग घायल हो गए जिनने इलाज के लिए MGM अस्पताल में भरती कराया गया सूच न मिलते ही भारी संक्या में घटना इस्थल पर पुलिस बल की तैनाती कर दी गई वहीं मौके पर DSP और थानफ्रवारी पहुंचे और मामले को सांथ करवा कर जांच में जुट गई इस्कूली चात्राओं के विवाद को लेकर दो पक्षाफस में बिड़े थी वहीं इस मामले को भड़काया जा रहा था DSP के मुताब एक इस्कूली चात्राओं के मामले को बड़ा रूप देने की कोसिस की जा रही थी पुलिस का दावा है कि आरोपियों को जल्द रफ्तार कर दिया जाए कि दो छोटा बच्चा के लड़ाई है लड़ाई हुआ था उसी मिखला सबाज बड़ा था दोनों साइट का लोग अपसी में मार पिट किया है उससा को बात नहीं है कि सरकारी स्कूल है गरीब बच्चे यहां पर आते हैं और आए दिन इस परकार की लड़ाई होते रखती है किसी में तूटू मायमे में खोड़ी से बात बड़ी और उससा कोई बड़ी बात नहीं है किसी महिला और किसी की लड़के को चोट लगाया घर में पत्थर बाजी हुआ गाडी मी तूटा है जमसेत्पुर से लाला जवी की रिफोर्ट